Hello friends, welcome to wifi study dot com, changing the way of learning presents inorganic chemistry. So friends, इस वीडियो के अंदर अपन केमिस्ट्री का अनदर टॉपिक जो कि Inorganic Chemistry है वो अपन कवर अप करेंगे। सो फ्रेंड्स, जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि आपकी पेपर में फ्रिक्वेंटली पूछी जाती है, पूछी जा सकती है, वो सभी इस वीडियो के अंदर अपन कवर अप करेंगे Inorganic Chemistry के के सेगमेंट से। ओके, तो सबसे पहले देखते हैं फ्रेंड्स, the first successful जो पीरियोडिक क्लासिफिकेशन किया था एलिमेंट्स का, वो किसने किया था? मेंडेलेव ने किया था, on the basis of atomic weight of the element. तो एटॉमिक वेट के बिहाफ के ऊपर सबसे पहले क्लासिफिकेशन जो किया था वो किया था मेंडेलेव ने। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ आपके लिए यही जान यही है कि सबसे पहले जो पीरियोडिक क्लासिफिकेशन हुआ सभी एलिमेंट्स का, वो उनके एटॉमिक वेट के बिहाफ पे हुआ, और दूसरा किन्होंने किया? मेंडेलेव ने किया। और एटॉमिक वेट क्या होता है फ्रेंड्स? ये क्या है? एक एवरेज होता है जो कि मास ऑफ एटम होता है किसी भी एलिमेंट का। Okay, it is a it is a average of it is a average mass of atoms of an element. जितने भी एटम्स होंगे उसका जो एवरेज होगा एक एलिमेंट का, वो उसका एटॉमिक वेट होगा। ओके, और ये जो अपन कैलकुलेट करते हैं वो कैसे करते हैं? रिलेटिव अबंडेंस ऑफ आइसोटोप से इसको कैलकुलेट करते हैं, जो कि नेचुरली अकरिंग एलिमेंट होते हैं। और उसके बाद में क्या हुआ, जब मॉडर्न पीरियोडिक क्लासिफिकेशन हुआ एलिमेंट्स का, वो किसने किया? मॉस्ले ने किया। और किस बिहाफ पे हुआ? एटॉमिक नंबर के बिहाफ पे हुआ, किनके? उनके एलिमेंट के। ठीक है, और ये सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेड पीरियोडिक क्लासिफिकेशन है एलिमेंट्स का। तो दोनों हम आपके सामने आते हैं, एक तो मेंडेलेव और एक मॉस्ले। पुराना वाला जो हुआ था पहला सक्सेसफुल पीरियोडिक क्लासिफिकेशन वो मेंडेलेव ने किया, और दूसरा जो मॉडर्न पीरियोडिक क्लासिफिकेशन है वो मॉस्ले ने किया। पहली बार एटॉमिक वेट के द्वारा किया गया और दूसरा एटॉमिक नंबर के द्वारा किया गया। टिल now एक सौ अट्ठारह एलिमेंट जो कि डिस्कवर करे गए हैं, उसमें से अट्ठासी तो नेचर में आपको मिलते हैं, तीस आपको मैनमेड है, छियानवे मेटल है और बाईस क्या है, नॉन मेटल्स हैं। ओके, तो साथ में यहाँ पे मेटल्स और नॉन मेटल्स के बारे में आपको जानना ज़रूरी है कि इनकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती है। जैसे कि मेटल जो होते हैं वो मेलिएबल होते हैं, उनको आप आ, कैसे भी उनको चेंज कर सकते हो, आप मोल्ड कर सकते हो। डक्टाइल भी होते हैं, लेकिन जो नॉन मेटल्स होते हैं वो नॉन मेलिएबल होते हैं, साथ में नॉन डक्टाइल होते हैं। ओके, मेटल्स क्या होते हैं? लस्टीरियस होते हैं, दिखने में शाइनी होते हैं, लेकिन नॉन मेटल्स नहीं होते हैं। ठीक है, लेकिन जो एक्सेप्ट आप दो चीज़ों को अलग रख सकते हैं इसके अंदर, जैसे डायमंड और ग्रेफाइट है वो एलोट्रॉप्स है कार्बन के। और साथ में आपके लिए ये भी जानना ज़रूरी है फ्रेंड्स कि मेटल और नॉन मेटल में डिफरेंस क्या होता है। तो जैसे कि मेटल्स क्या होते हैं, मेलाइबल होते हैं, उनको आप फोल्ड कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, डक्टाइल होते हैं। लेकिन जो नॉन मेटल्स है वो कैसे होते हैं, नॉन मेलाइबल और नॉन डक्टाइल होते हैं। इसके अलावा मेटल्स क्या होते हैं, लस्टीरियस होते हैं, नॉन मेटल्स नहीं होते हैं, एक्सेप्ट डायमंड और graphite. Okay, metals good conductor of heat and electricity होते हैं, एक्सेप्ट लीड और लेड और मरकरी के अलावा, जो कि पुअर कंडक्टर ऑफ हीट है। इसके अलावा जो नॉन मेटल्स है वो poor conductor of heat and electricity होते हैं। ठीक है, इसके अंदर भी एक एक्सेप्शन है किसका, ग्रेफाइट का, जो कि कंडक्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी को। और साथ में मेटल्स क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं एन ए को, के को, यानी कि सोडियम को, पोटेशियम को, जो कि हाई मेल्टिंग और हाई बॉइलिंग पॉइंट्स होते हैं जिनके। ठीक है, लेकिन नॉन मेटल्स नहीं करते हैं, एक्सेप्ट डायमंड जिसका खुद का नॉन लो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है।
ओके, तो ऐसे कई सारे डिफरेंसेस हैं जो कि आपको ध्यान रखने हैं मेटल्स और नॉन मेटल के बीच में। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि वो मेटल्स क्या होते हैं, मेलाइबल होते हैं और डक्टाइल होते हैं, जो कि नॉन मेटल्स नहीं होते हैं। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है, बाकी जो सारे डिफरेंसेस है वो अभी आपको ध्यान रखने हैं। The element oxygen is found in highest amount on the earth surface. तो अर्थ सरफेस के ऊपर हाईएस्ट जो एलिमेंट मिलता है वो कौन सा मिलता है, ऑक्सीजन मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पिक के अंदर सबसे हाईएस्ट ऑक्सीजन मिलता है। और मेटल के अंदर क्या मिलता है, एल्यूमिनियम मिलता है। जब आप आपसे एलिमेंट पूछा है, हाईएस्ट एलिमेंट जो कि अर्थ के सरफेस पे अवेलेबल है, तो वो तो ऑक्सीजन है। लेकिन आपसे अगर मेटल पूछा है तो कौन सा है, एल्यूमिनियम है। ओके, यहाँ देखिए aluminium eight point one percent, फिर आयरन है, फिर कैल्शियम है, सोडियम है, पोटेशियम, मैग्नीज और फिर अदर्स। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा क्या है, एल्यूमिनियम है, eight point one percent. Hydrogen क्या सबसे लाइटेस्ट एलिमेंट है जो कि सभी में अवेलेबल है एलिमेंट्स में, हाइड्रोजन। और ऑस्मियम सबसे हैवीएस्ट है। और ये ऑस्मियम क्या है, ऑस्मियम एक केमिकल एलिमेंट है जिसका सिंबल अपन किस कैसा होता है, ओ एस से रिप्रेजेंट करते हैं। एटॉमिक नंबर होता है इसका सेवेंटी सिक्स। ठीक है, ये हार्ड होता है, ब्रिटल होता है, वाइट कलर का होता है, वाइट ट्रांजिशन मेटल होता है। ये प्लेटिनम ग्रुप से ये रिलेट करता है। ठीक है, कई सारे एलॉयज में भी मिलता है ये, और प्लेटिनम के जो ओर्स होते हैं वहाँ पे ये मोस्टली मिलता है। तो ये आपको ऑस्मियम के बारे में ज़रूरी है। मरकरी क्या है, एक ओनली लिक्विड है जो कि मेटल है जो कि नेचर में मिलता है। Bromium is only liquid non metal in nature. और ब्रोमियम ब्रोमाइन क्या है, नॉन ऐसा लिक्विड है जो कि नॉन मेटल है जो कि नेचर में मिलता है। और मरकरी ऐसा लिक्विड है जो कि मेटल है और नेचर में मिलता है। और मेटल्स के अंदर सिल्वर सबसे ज़्यादा अच्छा बेस्ट कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, उसके बाद में कॉपर है। नॉन मेटल्स में ग्रेफाइट सबसे अच्छा बेस्ट कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। सोडियम मेटल को आप इनसाइड केरोसिन ऑयल रख सकते हो, sodium metal is kept inside kerosene oil. गंज देखते हैं, गंज या फिर मैट्रिक्स, ये क्या होते हैं, ये इंप्योरिटीज होते हैं जो कि प्रेजेंट होती है ओर के अंदर। ओके, ओर्स के अंदर जो इंप्योरिटीज है वो उसको अपन बोलते हैं मैट्रिक्स या फिर गंज। और ओर क्या होता है फ्रेंड्स, एक नेचुरली अकरिंग सॉलिड मटेरियल होता है, ठीक है, जिससे आप मेटल या फिर कोई भी वैल्यूएबल मिनरल है वो आप एक्सट्रैक्ट करते हो। ठीक है, तो ओर्स भी आपको जाना जरूरी है, ध्यान रखना है आपको। नेचुरल क्या है, अकरिंग सॉलिड मटेरियल है जहां से आप मेटल या फिर कोई भी नेचुरल जो वैल्यूएबल मिनरल है उसको आप एक्सट्रैक्ट करते हो, वो ओर होता है। और ओर में के अंदर अगर आपने इंप्योरिटी ऐड कर दी तो वो इंप्योरिटी क्या कहलाती है, गंज कहलाती है या फिर मैट्रिक्स कहलाती है। और अगर उस इंप्योरिटी को आपको बाहर निकालना है और जो सब्सटेंस आपको यूज़ करोगे उसको आप फ्लक्स कहते हैं, उसको अपन फ्लक्स कहते हैं। ओके, और अगर फ्लक्स और स्लैग दोनों मिल जाते हैं तो ये वेस्ट मटेरियल का फॉर्मेशन करते हैं, जैसे कि gangue plus flux is equal to slag, जो कि क्या है, एक वेस्ट मटेरियल होता है। ओके, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए। कंसंट्रेशन ऑफ ओर क्या है, ये एक प्रोसेस है जिसमें आप रिमूव करते हो गंज को, कि कहाँ से, ओर्स के अंदर से। ठीक है, अगर आप ये जो इंप्योरिटी है इसको आप बाहर निकालोगे तो उसको अपन क्या बोलेंगे, कंसंट्रेशन ऑफ ओर्स। कैल्सिनेशन क्या होता है, कैल्सिनेशन एक प्रोसेस है जिसमें आप हीट करते हो ओर को in the absence of oxygen. तो ये इंपॉर्टेंट है, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में कैल्सिनेशन, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन के अंदर रोस्टिंग।
ठीक है, दोनों में ही आप हीट करोगे ओर को, लेकिन प्रेजेंस और एब्सेंस का अंतर है और वहीं उसकी इनकी डेफिनेशन अंतर करती है। जैसे कि कैल्सिनेशन में एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन और रोस्टिंग के अंदर रस्टिंग रोस्टिंग में इसका प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। साथ में स्मेल्टिंग क्या होती है, the reduction of oxide ore with carbon at high temperature to obtain the metal. अगर आपको मेटल चाहिए तो अगर आप हाई टेम्परेचर पे हीट कर रहे हो, रिडक्शन कर रहे हो ऑक्साइड ओर का विथ कार्बन, तो अपन उसको क्या बोलेंगे, स्मेल्टिंग अपन उसको कहेंगे। अब देखते हैं फ्रेंड्स मेटल और उसके ओर्स, जो कि पेपर में बहुत बार पूछे जाते हैं, सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इनके जो ओर्स हैं ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पेपर में फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं कि बुकसाइड जो है किसका ओर है, तो आपको ध्यान रखना है ये एल्यूमिनियम का है। वैसे कॉपर ग्लैंस पूछते हैं, कॉपर का होगा, सिंपल है, ठीक है। गैलेना पूछते हैं जो कि लीड का होगा। तो इस तरीके से ये सभी पूछे जाते हैं ओर्स और उनके मेटल आपको ध्यान रखना है। साथ में थोड़ा बहुत अगर आप हो सके तो इनका जो केमिकल फार्मूला है वो भी आप ध्यान रख सकते हो। ओके, जो कि बड़े बड़े हैं वो आप अवॉइड कर सकते हो, लेकिन जो छोटे छोटे हैं ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। अब देखते हैं अलॉयज। अलॉयज क्या होते हैं, होमोजेनियस सॉलिड मिक्सचर होते हैं दो और दो से ज़्यादा एलिमेंट के एक डेफिनेट प्रपोर्शन के अंदर, जिसमें से एक तो मेटल होना ही चाहिए। ओके, तो अलॉय क्या है, दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स अगर आप मिक्स कर रहे हो किसी डेफिनेट प्रपोर्शन में, जिसमें से एक तो मेटल होना ही चाहिए, तो वो होगा अलॉय। अमलगम क्या होता है, alloy in which one of the component is mercury. अगर एक अलॉय है जिसके अंदर एक तो मरकरी है और दूसरा कोई दूसरा एलिमेंट हो सकता है, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, अमलगम बोलेंगे। तो पेपर में यही पूछा जाता है कि अमलगम के अंदर जो नेसेसरी कंपोनेंट है वो कौन सा होता है, अलॉय के अंदर नेसेसरी कंपोनेंट क्या होता है। तो आपको ध्यान रखना है अमलगम के अंदर नेसेसरी क्या मरकरी है और अलॉय के अंदर मेटल है। अब ये सब कुछ इंपॉर्टेंट अलॉयज है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ इनका कंपोजिशन यानी कि किन चीज़ों से मिलके बने हैं, इनका परसेंटेज मैटर नहीं करेगा, लेकिन किन चीज़ों से मिलके बने और उनके यूजेस क्या हैं, ये आपके दोनों ये दोनों ही चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे कि ब्रास, ब्रास में क्या है कॉपर प्लस जिंक, ब्रॉन्ज में क्या है कॉपर प्लस टिन, ठीक है, एसन को अपन टिन बोलते हैं। और ये किस लिए, कॉइन बनाने के, बैल, यूटेंसिल्स के काम में आती है। यूटेंसिल्स आप ब्रास से भी बना सकते हो, सिल्वर, जर्मन जर्मन सिल्वर से भी बना सकते हो, ठीक है। साथ में डुरलियम, डुरल लूमियन जो है, डुरलूमिन, वहाँ से भी यूटेंसिल बना सकते हो। स्टेनलेस स्टील से भी बनते हैं। तो यूटेंसिल्स तो कई जगह पे कई चीज़ों से बनते हैं, कई अलॉय से बनते हैं, लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, साथ में इनका कंपोजिशन भी ध्यान रखना। तो जर्मन सिल्वर का क्या है, copper zinc plus nickel. Roman rolled जो गोल्ड होता है उसमें copper plus aluminium, gun metal के अंदर कॉपर, टिन और पीबी यानी कि लीड। ओके, सोल्डर में पीबी प्लस टिन, साथ में मैंगेलियम है उसमें एल्यूमिनियम मैग्नीज है। वैसे स्टेनलेस स्टील है, स्टील में आयरन प्लस क्रोमियम या फिर और साथ में निकल प्लस कार्बन। तो ये सब के मिलकर सर्जरी का कटले बनते हैं, मेकिंग यूटेंसिल्स बनती है स्टेनलेस स्टील से। तो ये पेज पूरा ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद कुछ और एलिमेंट्स देखते हैं, उनके कंपाउंड्स देखते हैं किस काम में लिए जाते हैं। जैसे कि सल्फर है वो वल्केनाइजेशन ऑफ रबर, ओके, अब ये वल्कनाइजेशन के तौर पे काम में लिया जाता है सल्फर, किसके, रबर के। अब ये इंपॉर्टेंट है कि वल, वल्कनाइजेशन क्या होती है, ये केमिकल प्रोसेस होता है जो कि कन्वर्ट करता है नेचुरल रबर या फिर पॉलीमर को किसमें, मोर ड्यूरेबल मटेरियल में। आप इसके अंदर सल्फर ऐड करके, सल्फर अगर आप ऐड कर देते हो, ठीक है, तो क्या होता है कि जो नेचुरल रबर है वो ज़्यादा ड्यूरेबल मटेरियल बन जाता है। तो उसी प्रोसेस को अपन क्या बोलते हैं, वल्कनाइजेशन। उसके बाद hydrochloric acid H C L, ये एक्वारीजिया फॉर्म करने के काम में आता है। सल्फ्रिक एसिड है स्टोरेज बैटरी के काम में, रेड फॉस्फोरस मैच इंडस्ट्री में, मैच बॉक्स में, white phosphorus rat killing medicine में, N O two nitrous oxide laughing gas या फिर सर्जरी के अंदर, ओके लाफिंग गैस भी इसको कहते हैं। ग्रेफाइट के अंदर, इलेक्ट्रोड्स के अंदर। एलम है जिसको हिंदी में अपन फिटकरी कहते हैं, वो प्यूरिफिकेशन ऑफ पानी को प्यूरिफाई करने के काम में आता है। वैसे मरकरी क्लोराइड कोरोसिव सब्लिमेट के लिए, कैल्शियम सल्फेट सीमेंट इंडस्ट्री में, कैल्शियम कार्बोनेट किसमें, टूथ टूथपेस्ट के अंदर। ओके, और टूथपेस्ट में और भी कई सब कई सारी चीज़ें हैं जो कि इसके अंदर यूज़ होती हैं, और कई सारे जो एब्रेसिव हैं जो कि इसके अंदर यूज़ होते हैं, जैसे कि सिलिका यूज़ होता है जो कि सैंड से निकलता है। टूथपेस्ट की मैं अगर बात करूँ तो जैसे कि सिलिका है, एल्यूमिना है, कैल्शियम कार्बोनेट आपको बता ही दिया, साथ में डाई कैल्शियम फॉस्फेट भी इसमें यूज़ होता है, डाई कैल्शियम फॉस्फेट। और इन सब की प्रॉपर्टी क्या होती है कि जब तक आप इसको टूथब्रश के ऊपर यूज़ करके इसको आप रफ नहीं कर इसको आप रब नहीं करोगे, ओके, तब तक ये अपनी प्रॉपर्टी जो क्लीनिंग प्रॉपर्टी है वो यूज़ नहीं कर पाएंगे नहीं करेंगे। ओके, तो ज़रूरी क्या है कि उसको यूज़ करना, ओके, उसको क्लीनिंग इफेक्ट के लिए उसको क्या करना, स्क्रब करना। अगर आप स्क्रब करोगे तब जाके ही ये अपना क्लीनिंग एक्शन स्टार्ट करेंगे, जैसे कि सिलिका, एल्यूमिनियम, कैल्शियम कार्बोनेट और साथ में डाई कैल्शियम फॉस्फेट, ये सभी यूज़ होते हैं एक टूथपेस्ट के अंदर। कॉपर इलेक्ट्रिकल वायर्स में काम में आता है। Sodium bicarbonate, baking soda, N H N A H C O three, okay, bakery reagent के तौर पर भी काम में लिया जाता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस है जो कि स्टैचू और सर्जरी में बनाने में काम में आता है। साथ में quick lime, calcium oxide, zinc phosphate rat killing kits के अंदर काम में आता है। तो इस सारे में से जो अब मैं आपको बता रहा हूँ और भी कई सारे अपन डिस्कस करेंगे, तो इसमें से कई सारे तो आपको बेसिकली याद ही होंगे, सिर्फ आपको रिवाइज करने की ज़रूरत है। और जो कुछ बचे हुए हैं वो एक या दो बार भी अगर आप रिवाइज करेंगे तो आपको याद आ जाएगा। उसके बाद जिंक जो है वो गैल्वेनाइज करने के काम में आता है आयरन को। कैल्शियम हाइड्राइड, इसको हाइड्रोलिथ भी कहते हैं, ये फायर प्रूफ और वाटर प्रूफ मटीरियल या फिर क्लोथ बनाने के काम में आता है। नाइक्रोम क्या है, इलेक्ट्रिकल हीटर में आता है। पोटेशियम कार्बोनेट पर्ल ऐश बनाने के काम में आता है। सेलेनियम फोटो इलेक्ट्रिक सेल में, और गैलिनियम क्या होता है, ऐसा मेटल है जो कि लिक्विड है रूम टेम्परेचर पे। वैसे पैलेडियम है जो कि एरोप्लेन बनाने के काम में आता है। बैरियम सल्फेट, बैरियम अपन यूज़ करते हैं ओके बिफोर एक्सरे करवाने के, क्योंकि ये एक गुड ऑब्जर्वर होता है, उसको ऑब्जर्वेंट होता है, ओके, अच्छा ये ऑब्जर्वेशन करता है रेडिएशंस का, इसलिए बैरियम बैरियम पहले दिया जाता है पेशेंट्स को एक्सरे करवाने से पहले, और ये एक्सरे के अंदर काम में आता है एब्डोमेन के अंदर।
सिल्वर क्लोराइड है जो कि फोटोक्रोमेटिक ग्लासेस में काम में आता है। वैसे आर्टिफिशियल रेन कराने के लिए क्या सिल्वर क्लोराइड काम में आता है। ओके, आर्टिफिशियल रेन, तो आर्टिफिशियल रेन होती कैसे है फ्रेंड, जहाँ पे भी ड्रॉट आ रहा होता है वहाँ पे कुछ फॉरेन पार्टिकल्स हैं जो कि आप क्लाउड के ऊपर ऐड करते हो प्लेन से। ओके, अब ये क्या चीज़ें ऐड करते हो आर्टिफिशियल रेन करवाने के लिए, जैसे कि ड्राई आइस, जिसको सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड भी कहते हैं अपन। वैसे सिल्वर आयोडाइड है, सिल्वर आयोडाइड और सॉल्ट पाउडर, ठीक है, इन सबको यूज़ कर करते हैं, प्लेन से छिड़कते हैं क्लाउड के ऊपर और फिर क्या होती है, आर्टिफिशियल रेन होती है। इसको अपन बोलते हैं क्लाउड सीडिंग, क्लाउड में सीड देना। ओके, और ये एरोप्लेन्स, रॉकेट्स यहाँ पे दिए, इनकी हेल्प से दिए जाते हैं और फाइनली क्या होता है, रेन हो जाती है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। सिल्वर क्लोराइड के अलावा भी आयोडाइड भी है, ड्राई आइस है, सॉल्ट पाउडर है। वैसे आयरन पायराइट ये क्या है, फुल्स गोल्ड है, यानी कि दिखता गोल्ड जैसा लेकिन है नहीं, आयरन पायराइट। व्रोथ आयरन है जो कि प्योरेस्ट फॉर्म होती है आयरन की, और एक क्लोराइड है जो कि एंटीवेनम नीडल्स में काम में आता है। ओके, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मरकरी है जो कि क्विक सिल्वर किसको कहते हैं अपन, आयरन वेसल्स में इसको रखते हैं तो ये अमलगम नहीं बनाती है, किसके साथ में, आयरन के साथ में। लीड है, ये पेपर के ऊपर लिखने के लिए काम में आती है जो कि पेंसिल के आगे होती है। लीड ऑक्साइड क्या है, लिथरेज है, ये एक रबर इंडस्ट्री में काम में आती है। वैसे सिल्वर ब्रोमाइड है जो कि फोटोग्राफी में आता है। नियॉन है जो कि डिस्चार्ज you tube में काम में आती है ग्लो लाइट करने के। ओके, ट्राई नाइट्रोफिनल है जो कि फायरिक एसिड के में को फायरिक एसिड में काम में आती है, या फिर फायरिक एसिड इसको कहते हैं। ओके, टी एन पी इसको फायरिक एसिड भी कहते हैं। और फॉस्जीन है जो फॉस्जीन, ये फॉस्फो ये क्या है, पॉइजनस गैस है, C O C L two. Okay, phosgene. Potassium chloride है, ये रिमूव करने के काम में आती है परमानेंट हार्डनेस किसकी, वाटर की। कैल्शियम सोलर सेल्स में काम में आती है। सल्फ्रिक एसिड किसमें, वाइट्रॉल में काम में आती है। ओके, वाइट्रॉल को अपन सल्फ्रिक एसिड भी कहते हैं। वैसे ही जीनॉन है, ये स्ट्रेंजर गैस के तौर पे काम आती है। प्लेटिनम को अपन कहते हैं वाइट गोल्ड। और ग्लासेस को अपन स्पेसिफाई करते हैं कलर के तौर पे, ठीक है। ग्लासेस क्या है, एक स्पेसिफिक कलर्स है जो कि कुछ स्पेसिफिक एलिमेंट कंपाउंड में होते हैं, उसके वजह से ग्लासेस बनते हैं। ग्लासेस are given a specific colour due to the presence of specific element of their compound, ठीक है। Some elements and compound change the rate of chemical reaction without itself undergoing any permanent change. तो कुछ ऐसे एलिमेंट और कंपाउंड में चेंजेस लाने के लिए अपन कुछ केमिकल रिएक्शंस करवाते हैं जो कि खुद को चेंज नहीं करती है और लेकिन रिएक्शन चेंज कर देती है, उनको अपन कहते हैं कैटलिस्ट। ओके, और उनको जो जो रिएक्शन है उसको अपन कहते हैं कैटलिसिस, ठीक है। Some element and compound change the rate of chemical reaction. तो कुछ एलिमेंट और कंपाउंड क्या करते हैं, चेंज कर देते हैं केमिकल रिएक्शन को और खुद चेंज नहीं होते हैं, ठीक है। Glasses are given a specific colour due to the presence of specific element in their compound. तो ग्लासेस को कुछ स्पेसिफिक कलर दिया जाता है क्योंकि उनके अंदर क्या होते हैं, कुछ स्पेसिफिक एलिमेंट्स होते हैं, जैसे कि एन आई, निकल, ये हाइड्रोजनरेशन है टू फॉर्म the वनस्पति घी।
ओके, वनस्पति घी बनाने के काम में आता है। वैसे पी टी है जो कि सिंथेसिस करने के काम में आता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड को। वैसे ही एन ओ है, नाइट्रस ऑक्साइड है जो कि H two N O four के H two S O four के सिंथेसिस में काम में आता है। वैसे M E plus M F E plus M O है जो कि एन एच थ्री के सिंथेसिस में काम में आता है। अब कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। जैसे कि अगर रस्टिंग हो गई आयरन की तो उसका वेट इंक्रीज हो जाएगा। गार्लिक और ओनियन के अंदर जो स्मेल आती है, ओडर स्मेल, वो किसकी वजह से आती है? पोटेशियम की वजह से आती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गोल्ड और सिल्वर क्या है? वैल्यूएबल मटेरियल्स हैं, ठीक है। Egg is not eaten with silver spoon. Egg को आप सिल्वर स्पून के साथ ईट नहीं कर सकते क्योंकि ये ब्लैक लेयर फॉर्म कर लेती है सिल्वर सल्फाइड का। प्योरिटी जो गोल्ड है उसकी अपन मेजर करते हैं कैरेट के अंदर। जैसे अगर अपन जो प्योरेस्ट फॉर्म बोलते हैं चौबीस कैरेट, उसका मतलब क्या होता है कि उस, उस डायमंड के अंदर थाउजेंड में से नाइन नाइन्टी नाइन पार्ट्स जो है वो प्योर हैं। ओके, और अगर यहाँ पे आपसे बात की जाए वेट की, कि ये मास की, यानी कि एक कैरेट अगर आ, मास के अंदर कितना होता है तो ये zero point two zero gram होता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये तो भी है प्योरिटी का पैरामीटर और ये है वेट का पैरामीटर। इलेक्ट्रिक बल्ब के अंदर टंगस्टन काम में लिया जाता है ताकि ऑक्सीडेशन एयर का रोक सकें, बल्ब से निकाल सकें। गोल्ड है, सिल्वर है, प्लेटिनम है, मरकरी है, इनको कहते हैं अपन नोबेल मटेरियल्स, ठीक है। नोबेल मटेरियल्स इनको अपन कहते हैं। और ये नोबेल मटेरियल होते क्या हैं? ये रेसिस्ट करते हैं केमिकल एक्शन को और ये कोरोड नहीं होते हैं और उनको कोई ईजिली अटैक भी नहीं कर सकता एसिड, ठीक है। तो इनको अपन कहते हैं नोबेल मेटल्स। रिएक्शन जो है फेरिक ऑक्साइड की और एल्यूमिनियम की, वो काम में ली जाती है फिल करने के लिए रेलवे ट्रैक का। इसको अपन कहते हैं थर्माइट रिएक्शन। तो ये दोनों मेटल आपको ध्यान रखना है जो कि रेलवे ट्रैक को क्रैक को भरने के काम में आती है। सी वीड के अंदर क्या होता है? आयोडीन होता है। पोलोनियम में सबसे ज़्यादा आइसोटोप्स होते हैं। Polonium has maximum number of isotopes. और आइसोटोप्स कौन से होते हैं? एटम्स होते हैं जिनका सेम होता है प्रोटॉन नंबर लेकिन डिफरेंट होता है उनका न्यूट्रॉन्स, ठीक है। और एटॉमिक नंबर इक्वल होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के एंड the, ठीक है। लेकिन और जो उनका एटॉमिक मास होता है वो क्या होता है? सम होता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स का। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आइसोटोप्स क्या है? सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है, ऐसे एटम्स है जिनका नंबर ऑफ प्रोटॉन तो सेम है लेकिन न्यूट्रॉन्स अलग है। और sum of proton plus neutron को अपन कहते हैं atomic mass. And we can also say that isotopes are element with the same atomic number but different mass number. साथ में अपन ये भी कह सकते हैं जो आइसोटोप्स है ये क्या होता है, इनका सेम होता है एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर तो सेम होता है लेकिन इनका जो मास नंबर है वो डिफरेंट होता है। और इसके अलावा जो हाइड्रोफ्लोरिक एसिड है ये ग्लास सोल्यूबल भी है, ठीक है, और they are not stored in a glass container, और ये ग्लास कंटेनर में इनको स्टोर नहीं करते हैं। कुछ एक ग्लासेस हैं जिनका कलर है, साथ में कुछ एक वेरियस कलर्स भी है जो कि फायर वर्क में आपको दिखते हैं। जब आप फटाके छूटते हैं तो कई सारे कलर नजर आते हैं, तो ये कलर किसी स्पेसिफिक एलिमेंट्स के प्रेजेंट की वजह से होता है।
ठीक है, अगर बैरियम होगा तो ग्रीन कलर दिखाई होगा, स्ट्रॉन्टियम होगा तो आपको क्रिम्सन रेड लाइट दिखाई देगी। ओके, ये सब एलिमेंट्स हैं जो कि किसी फटाकों के अंदर या फिर जब फायरवर्क्स होते हैं तब का आपको नज़र आते हैं। ठीक है, तो ये कुछ ना कुछ स्पेसिफिक एलिमेंट जब उसमें ऐड होता है तभी ये कलर नज़र आएगा। अगर आपने ग्रीन लाइट के लिए आपने कुछ फायरवर्क छोड़ा और उसमें बैरियम नहीं है तो आपको ग्रीन लाइट नहीं दिखाई देगी। वैसे अगर आपने रेड लाइट चाहिए और आप उसके अंदर आपको स्ट्रॉन्टियम नहीं मिला तो आपको रेड लाइट भी नहीं दिखाई देगी। फ्यूल्स क्या होते हैं? सब्सटेंसेस होते हैं जो कि बर्न करते हैं एनर्जी को, उनको अपन फ्यूल्स कहते हैं। क्वालिटी जो फ्यूल की है उसको अपन एक्सप्रेस करते हैं कैलोरीफिक वैल्यू के अंदर। कैलोरीफिक वैल्यू, कोल सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज होता है एज ए फ्यूल। चार टाइप के कार्बन परसेंटेज होते हैं, उन्हीं के अकॉर्डिंगली कोल को अपन डिस्क्राइब करते हैं, जैसे कि पीट, इग्नाइट, बिटुमिनस और एंथ्रेसाइट। जिसमें जो प्योरेस्ट फॉर्म होती है वो किसकी होती है? एंथ्रेसाइट की होती है, जो कि हार्ड होता है, कॉम्पैक्ट होता है, ठीक है, और इसके हाईएस्ट कार्बन कंटेंट होता है इसके अंदर और बहुत कम इम्प्योरिटीज इसके अंदर होती है। सबसे जो हाईएस्ट कैलोरीफिक कंटेंट होगा कोल के अंदर वो एंथ्रेसाइट के अंदर ही होगा। तो ये इस तरीके से इसका कार्बन कंटेंट बढ़ रहा है। सबसे कम किसमें है? पीट में, लो ग्रेड कोल, यहाँ पे देखिए लो कैलोरीफिक वैल्यू, फिर डोमेस्टिक फ्यूल के लिए ब्यूटामिनस और सुपर क्वालिटी कोल के लिए हाईएस्ट कैलोरीफिक वैल्यू के लिए आपको एंथ्रेसाइट यूज़ करना पड़ेगा। और अगर आपको इसका ऑर्डर याद करना है तो बहुत आसान तरीका है, A B I P. Okay, इस तरीके से आप याद कर सकते हैं, ए बी I P. ठीक है, तो यहाँ से इसको अगर एक वर्ड को ये चीज़ आप याद कर लेंगे तो आपको ये जो ऑर्डर है, यानी कि ए से क्या है सबसे ज़्यादा कार्बन कंटेंट वाला एंथ्रेसाइट, तो यहाँ से आप इसको याद कर सकते हैं। वाटर गैस क्या होती है फ्रेंड्स? मिक्सचर होती है सी ओ और एच टू की। प्रोड्यूसर गैस क्या है? सी ओ टू और एच टू की है। ठीक है, सी ओ और एच टू के साथ में सी ओ और एच टू के अलावा C O two plus N two की भी है, जिसको अपन प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। तो ये दोनों ही चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और वाटर गैस किसको कहेंगे? C O plus H two. लेकिन अगर प्रोड्यूसर गैस में सी ओ टू लग गया तो वो वाटर प्रोड्यूसर गैस हो गया। कोल गैस क्या है? मिक्सचर है मीथेन का, एच टू का और सी ओ का। गोबर गैस क्या है? C methane C O plus H two का है। ठीक है, ये दोनों सेम ही है। नेचुरल गैस क्या है? मिक्सचर है पचासी परसेंट जिसमें मीथेन होती है। एल पी जी में ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन होता है। ओके, और सी एन जी के अंदर क्या होता है? पचानवे परसेंट कंटेन करता है वो C N G. पचानवे परसेंट उसके अंदर क्या मिलेगा आपको? क्यूप्रस ऑक्साइड, क्यूप्रस ऑक्साइड साथ में कपरिक और साथ में फेरस ऑक्साइड। जैसे कि जो क्यूप्रस ऑक्साइड है वो रेड ग्लास है, इसका कलर रेड होता है। वैसे कपरस ऑक्साइड का ग्रीन और ब्लू होता है, और वैसे फेरस ऑक्साइड का ग्रीन ग्लास होता है। तो इन सभी के ये भी पूछ सकते हैं रेड ग्लास क्या होता है, तो कपरस ऑक्साइड, क्यूप्रस ऑक्साइड और फेरस ऑक्साइड, तीनों का कलर आपको ध्यान रखना है। ग्लास क्या एक सुपर कूल्ड चीज़ होती है ये, ठीक है, सुपर सुपर कूल्ड या फिर सॉलिड भी अपन इसको कह सकते हैं, सॉलिड भी इसको अपन कह सकते हैं ग्लास को।
मेनली इसके अंदर क्या होता है, एस आई ओ टू होता है इसके अंदर, ठीक है। ये एक नॉन क्रिस्टलाइन अमॉर्फस सॉलिड होता है जो कि ट्रांसपेरेंट होता है ऑफनली, और कई सारे इसकी प्रैक्टिकल, टेक्नोलॉजिकल और डेकोरेटिव यूसेज हैं, जैसे कि विंडो पेन्स में, टेबल वेयर में और और साथ में ऑटो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स में, ये कई जगह पर काम में लिया जाता है। और ज़्यादातर जो टाइप ऑफ ग्लास होते हैं वो सिलिकेट ग्लासेस होते हैं जो कि केमिकल कंपोनेंट सिलिका के ऊपर स्टेबल रहते हैं, ठीक है। तो ये ग्लासेस के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। और कई सारे ग्लासेस जैसे कि सोडा ग्लास है जो कि चीपेस्ट होता है, ये आपके बॉटल्स और विंडो पेन्स बनाने के काम में लेते हैं। वैसे पोटाश होता है, ये केमिकल एपरेटस जैसे कि बीकर, फ्लास्क, फनल, इनको बनाने के काम में लेते हैं। ऑप्टिकल ग्लास को अपन कंटेन बोरिक एसिड और सिलिका होता है इसमें, तो इसको लेस टेलीस्कोप माइक्रोस्कोपिक के तौर पर काम में लेते हैं। वैसे क्रूक ग्लास है, ठीक है, स्पार्किंग ग्लास है, ये डेकोरेटिव आइटम्स के लिए नाम से पता लग रहा है, और ग्लास लेमिनेट्स है, और इस तरीके के कई तरीके के ग्लासेस हैं। सो फ्रेंड्स, ये अपना था Inorganic Chemistry, और यहाँ पे कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो कि आपके पेपर में काम में आती है। So friends, thank you and all the best.